जौनपुर में लोकसभा चुनाव के लिए 12 तारीख को वोट डाले जाएँगे और यहाँ पर समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी के गठबंधन के संयुक्त प्रत्याशी श्याम सिंह यादव मैदान में हैं और हमारे साथ रमाकांत यादव जी हैं। रमाकांत यादव जी समाजवादी पार्टी के सक्रिय कार्यकर्ता है, जुझारू कार्यकर्ता है और सुबह से शाम तक श्याम सिंह के साथ नुक्कड़ सभाओं से लेकर के रैलियों में लगे रहते हैं। हम श्याम हम श्याम सिंह के इस रैली और बाकी चीज़ों के बारे में जानेंगे रमाकांत जी से। रमाकांत जी, क्या हाल चाल है?
बहुत अच्छी बात है। मैं सबसे पहले Fark India को बहुत साधुवाद देता हूँ, धन्यवाद देता हूँ कि जिस तरह से गांव-गांव, गली-गली की ग्राउंड रिपोर्ट को इस तरह से भेज रहे हैं, इस तरह कोई भी नेशनल चैनल न्यूज़ को नहीं दे रहा है। मैं आपको, आपके चैनल को बधाई दे रहा हूँ।
आप ये बताइए कि आप गांव, किसान, गरीब, गुरबे से जुड़े हैं, यहाँ के लोग श्याम सिंह के बारे में क्या सोच रहे हैं?
श्याम सिंह गठबंधन प्रत्याशी हैं। श्याम सिंह से पहले आम जनता ये निर्णय कर चुकी है कि हमें गठबंधन को जिताना है, बहन मायावती को प्रधानमंत्री बनाना है, अखिलेश यादव, चौधरी अजीत सिंह के गठबंधन को जिताना है और भाजपा को हराना है। क्योंकि ये लड़ाई श्याम सिंह की नहीं है, ये लड़ाई शोषकों और शोषितों के बीच है, समानता असमानता के बीच है। ये लड़ाई आ, मनुवादियों और यूरेशियन के बीच है। ये लड़ाई संविधान संविधानवादी और मनुवादियों के बीच है। इसको दूसरे रूप में कह सकते हैं, संविधान की जगह संघ का विधान लागू करने जा रहे हैं। इससे आम जनता में, पचासी परसेंट जनता में भारी आक्रोश है। अब ओबीसी, एससी, एसटी, माइनॉरिटी के लोग भी जागरूक हो गए हैं, तर्कशील हो गए हैं, वो अपना एक निर्णय बना चुके हैं। किसी के प्रचार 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 प्रसार की ज़रूरत नहीं है। सारे लोग बारह तारीख को एक तरफा वोट करके बीजेपी को सफाया कर देंगे।
रमाकांत जी, पिछले पाँच सालों में जो कुछ देखने को मिला नौकरियों के नाम पर या बाकी बातों जो केंद्र सरकार के द्वारा कही गई, इधर दो साल में प्रदेश सरकार के द्वारा भी कही जा रही हैं, इसका जनता के बीच, किसानों के बीच, बेरोजगार युवाओं के बीच क्या रिफ्लेक्शन आ रहा है?
बहुत अच्छा प्रश्न आपका है। देश के सामने, देशवासियों के सामने, हमारे देश के किसानों के सामने, बेरोजगार नौजवानों के सामने, गरीबों के सामने यही प्रश्न सबसे अच्छा है। मैं बताऊं कि जो मोदी साहब ने कहा था 2014 में अपने संकल्प पत्र में कि मैं अच्छे दिन लाऊंगा, मैं गरीबी दूर करूंगा, भ्रष्टाचार दूर करूंगा, मैं प्रतिवर्ष दो करोड़ बेरोजगार युवाओं को रोजगार दूंगा, प्रति करोड़ दो करोड़, प्रतिवर्ष दो करोड़ यानी पाँच साल में दस करोड़ अगर रोजगार देते तो भारत में इस समय लगभग छः लाख गांव हैं, प्रति गांव में सौ लड़कों को, लगभग नब्बे से सौ लड़कों को रोजगार सरकारी सेवाओं में मिलना चाहिए था, लेकिन किसी भी गांव में एक भी लोगों को एम्प्लॉयमेंट नहीं मिला। और तो और जीएसटी के कारण, नोटबंदी के कारण जो प्राइवेट सेक्टर में, असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले लोग थे, उसमें से दस करोड़ लोग बेदखल हो गए, आज भूखमरी के कगार पर हैं।
आप समाजवादी पार्टी के नेता हैं, पाँच साल तक अखिलेश यादव जी की सरकार रही, यहाँ पर कौन कौन से विकास कार्य हुए?
अखिलेश यादव के कार्यकाल में जौनपुर शहर बदल गया एकदम। सारे तिराहे, चौराहे, गली, गांव, हर जगह परिवर्तन दिख रहा है। मुख्य रूप से यहाँ पर मेडिकल कॉलेज की स्थापना उन्होंने कराया और अखिलेश यादव ने कहा था कि इसको हम अक्टूबर में उद्घाटन कर देंगे, लेकिन उसी समय आचार संहिता लागू हो गई। इसके बाद बीजेपी सरकार आ गई, आज तक यूँ ही ठप पड़ा है। और विकास के लिए यहाँ पर सड़क, स्कूल, कॉलेज, रोडवेज और जो सड़कें गड्ढा की तरह एकदम थीं, पैदल चलना मुश्किल था, वो चमचमाती लखनऊ की तरह से रोड जौनपुर में हर तिराहे चौराहे को बनवा दिया। और ये जगह जगह हर मोहल्ले में शौचालय, सुरक्षा व्यवस्था, ये UP hundred dial hundred number की गाड़ी, 108 की एम्बुलेंस, इन्होंने गरीबों के लिए, आम जनता के लिए जो सुविधा दिया था, ये विश्व स्तर की जो यूरो, यूरोपीय कंट्री में जो सुविधा है वो सुविधा इन्होंने उत्तर प्रदेश में दिया था, जो भारत के अन्य प्रदेशों में नहीं है।
अच्छा, यहाँ पर जौनपुर में माना जाता है कि सबसे ज़्यादा अफसर हैं यहाँ के, काफ़ी लोग शिक्षित हैं, लेकिन बड़ा विद्यालय यहाँ पर देखने को नहीं मिला। क्या यहाँ के लोग अफसर ध्यान नहीं देते हैं क्या?
नहीं, यहाँ पर विद्यालय तो टीडी कॉलेज है, राज कॉलेज है, दो बड़े कॉलेज यहाँ पर हैं और यहाँ कॉलेज होने चाहिए। यहाँ पर पूर्वांचल विश्वविद्यालय में भी इंजीनियरिंग कॉलेज है और और कुछ तहसीलों में भी देहात में ये शिक्षा की व्यवस्था ग्रेजुएशन स्तर की नहीं है। वहाँ पर डिग्री कॉलेज की ज़रूरत है। यहाँ पर राजकीय डिग्री कॉलेज होना चाहिए। यहाँ शिक्षा पर काम कम हुआ है।
रमाकांत जी, आपकी सरकार जब थी समाजवादी पार्टी की तो एक लैपटॉप योजना थी और दूसरी कन्या विद्याधन और तीसरी थी समाजवादी पेंशन। इन तीनों योजनाओं से आपके इस जौनपुर को कितना फायदा हुआ?
मैं धन्यवाद देता हूँ समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अखिलेश यादव को, उन्होंने समाजवादी पेंशन योजना लागू किया था। समाजवादी पेंशन हर परिवार के मुखिया को न दे करके मुखिया की पत्नी को पेंशन दी जा रही थी, क्योंकि पुरुष पैस, पुरुष पैसे का दुरुपयोग कर देते थे, महिलाएं उसको सही सदुपयोग करती थीं। लगभग सत्तावन लाख पेंशनधारी थे, लेकिन जो नामकरण किया था समाजवादी पेंशन, ये हमारे भारतीय संविधान में समाजवाद लिखा हुआ है, वो किसी पार्टी का नाम नहीं था। अगर योगी जी को बंद करना था तो नाम केवल बदल देते। इस योजना को उन्होंने पूरी तरह बंद किया, सीधे सीधे ये गरीबों, पिछड़ों, दलितों का उन्होंने अपमान किया है। और आज जो दो हज़ार रुपया किसानों को सम्मान राशि दे रहे हैं, उसका दस गुना तो सांड और द्वारा जो है फ़सलों का नुकसान कराया जा चुका है। पाँच सौ रुपये ही महीना है। अगर उसको पाँच सौ रुपये ही देना था तो अखिलेश यादव की समाजवादी पेंशन को पाँच सौ से एक हज़ार कर देते, तब हम मानते कि हाँ ये गरीबों के हित की सरकार है। लेकिन ये गरीबों के आ, मतलब बर्बाद कर रही है, अमीरों को आबाद कर रही है। इनके कार्यकाल में केवल अडानी अंबानी जैसे लोग, ग्रुप के लोग ही फ़ायदा उठाए हैं, इन्हीं की आय बढ़ी है पचास परसेंट, सड़सठ परसेंट, दो सौ, तीन सौ परसेंट, जैसा की तो सोलह सौ परसेंट आय बढ़ गई, लेकिन आम किसानों की कोई आय नहीं बढ़ी है। किसानों की आय उनको बढ़ाना होता तो ये लागत कम कर देते, बिजली का बिल इन्होंने डेढ़ सौ परसेंट बढ़ा दिया, ये मुफ्त कर देते या आधी कर देते तो भी, और खाद का दाम भी इन्होंने बढ़ाया और 50 किलो की बोरी में 5 किलो उन्होंने चोरी कर लिया, 45 किलो कर दिया। किसानों की लागत दूना करने के बजाय, आमदनी दूना करने के बजाय ये लागत घटा दें तो अपने आप इनकी आय बढ़ जाएगी। लेकिन खाद का भी दाम 50 परसेंट बढ़ा दिया, बिजली का दाम डेढ़ सौ परसेंट बढ़ा दिया, किसानों के लिए एमएसपी लागू नहीं किया, दिखाने के लिए कागज़ पर है, किसान मजबूर हैं उन्हें पौने दाम में व्यापारियों को बेचने के लिए, इसलिए किसान तबाह है, खेती से बिल्कुल विमुख होता जा रहा है। और भारत की अर्थव्यवस्था की रीढ़ है कृषि, किसानों के प्रति ध्यान नहीं दिया गया तो देश बर्बाद हो जाएगा, देश का विकास रुक जाएगा।
आपके गठबंधन के प्रत्याशी श्याम सिंह यादव ने गंभीर आरोप लगाए हैं कि चुनाव आयोग में ज़्यादातर अफसर गुजरात कैडर के भरे हुए हैं, जिसकी वजह से चुनाव आयोग निष्पक्ष तरीके से काम नहीं कर पा रहा है। इसे आप किस रूप में लेते हैं?
बिल्कुल सही आपने कहा है। अभी अभी सूचना आई है कि वाराणसी से तेज बहादुर यादव का जो नामांकन निरस्त किया गया है, प्रशासनिक अफसरों से जो बातें छन के आई हैं कि जिलाधिकारी उनका नामांकन निरस्त करने के पक्ष में नहीं थे, बिल्कुल हाथ खड़े कर दिए थे, हम नहीं करेंगे। लेकिन वही गुजरात कैडर कैडर के जो प्रेक्षक आए थे, उनके दबाव में जिलाधिकारी से तेज बहादुर यादव का नामांकन निरस्त कराया गया। ये आप सही कह रहे हैं।
अरे बताइए, यहाँ पर अभी दो दिन पहले ही मायावती जी और अखिलेश जी की रैली हुई है और काफ़ी कुछ जनसैलाब देखने को मिला, क्या लग रहा है ये वोटों में बदल पाएगा?
ये रैली नहीं, ये महारैली कहिए, ये सामाजिक परिवर्तन है। अब देश की जनता जाग गई, अब इनको बहका करके, ठग के, ढोंग से, पाखंड से वो बहका के वोट नहीं ले सकते। अब अब सत्ता पर नहीं जा सकते मोदी साहब, बीजेपी के लोग, कांग्रेस के लोग। अब बहुजनों की सरकार होगी। जिस तरह से बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने भारतीय संविधान की रचना की, जो भी उसमें मौलिक अधिकार थे, हक थे, उससे वंचित रखी है सरकार। अब हमें एक ऐसे अंबेडकर की ज़रूरत है जो दिल्ली में पहुँचे, प्रधानमंत्री बने और अंबेडकर की, की लिखे संविधान की सारी सुविधाएँ, सारे मौलिक अधिकार आम जनता को मुहैया कराए। इसके लिए पूरे बहुजन एक होकर के बहन मायावती को वर्तमान में अंबेडकर जी के रूप में चुना है, जो संविधान को पूरी तरह से लागू करेंगी और जो हक है सबका, देश के सभी नागरिकों को जो हक है, मौलिक अधिकार हैं, उसको दिलवाएंगे।
रमाकांत जी, यहाँ पर जो पिछले सांसद थे, क्या नाम था?
कृष्ण प्रताप सिंह, केपी सिंह।
अच्छा, केपी सिंह जी। केपी सिंह ने पाँच साल में इस क्षेत्र के ऊपर ध्यान नहीं दिया क्या?
केपी सिंह में नेता का समाज सेवा का कोई गुण ही नहीं है। उनको थोपा गया है, अपने आप उनको टिकट दिया, वो तो उनका एक ग्रुप है, उसी तरह से लड़कपना था और वो राजनीतिक परिवार से थे, संघ द्वारा उनको टिकट दे दिया गया, मोदी लहर में जीत गए। आज मोदी की लहर नहीं, मोदी कहर चल रही है। मोदी ने जो जहर बोया है, मोदी कहर चल रही है। इसलिए जनता में अब कोई जो है आ, मोदी के प्रति, कृष्ण प्रताप सिंह के प्रति रुचि अभिरुचि नहीं है।
अच्छा, <clears throat> एक सेकंड लास्ट सवाल आपसे ये है कि यहाँ पर सांसद आदर्श ग्राम योजना के तहत कुछ गांव गोद लिए गए होंगे, एक दो गांव होंगे, तो आप बताएंगे कौन सा गांव था?
जी, सांसद केपी सिंह ने शाहगंज ब्लॉक में बूढ़ूपुर गांव को गोद लिया था। उस गांव में आज तक पक्की सड़क नहीं बनी, एक स्कूल नहीं खुलवाया गया, न तो घर घर वो गरीबों को वहाँ शौचालय बनवाया गया, न तो आवास बनवाया गया। सिर्फ एक पुराना बजट था, पानी की टंकी वहाँ पर लगी हुई है, वो भी पाइप नहीं बिछी है, किसी के घर में पानी नहीं जा रहा है, कोई विकास नहीं किया जा रहा है। मैं चाहूँगा कि आप अपने कैमरे में कैद करें वहाँ की स्थिति को और इसको दुनिया को दिखाएं, भारतवासियों को दिखाएं, आदर्श गांव की क्या स्थिति
ये बताइए, लेकिन लेकिन एक एक वर्ष नहीं, इसमें दो तीन वर्षों में गांव गोद लिए गए हैं, तो दो तीन गांव लिए गए होंगे ना, ऐसा ऐसा नहीं है क्या?
जी। एक ही वो संचुरित वो संतृप्त नहीं कर पाए, दूसरा उन्होंने लिया ही नहीं, उसी में पाँच साल से लगे हैं, उसका विकास नहीं हो पाया, उनकी सरकार भी।
हाँ। आप सुबह से शाम तक श्याम जी के साथ प्रचार प्रसार में लगे रहते हैं, लोगों से क्या अपील करना चाहेंगे?
मैं सर सच्चाई बताता हूँ, जनता को जागरूक करता हूँ कि आप संविधान में जो प्रदत्त लोकतंत्र है, लोकतंत्र की शक्ति आप हैं, आम जनता है। आम जनता चुनाव में अधिक से अधिक मतदान करे, जागरूक करता हूँ और सही आदमी का चुनाव करें, ये हमारा लक्ष्य है।
पहली बार रमाकांत जी हमारे देश में संविधान की प्रतियां जलाई गईं, वह भी दिल्ली में, जो देश की राजधानी है और संसद के सामने। आप इसको किस रूप में लेते हैं?
ये दलितों, पिछड़ों, अल्पसंख्यकों, वंचितों का घोर अपमान है। भारतीय संविधान लागू होने पर कष्ट था मनुवादियों को, उस समय ही अंबेडकर जी का पुतला जलाते थे ये। आज भी अंबेडकर जी की जहाँ मूर्तियाँ हैं, उनके हाथ पैर आँख कान तोड़ रहे हैं और भारतीय संविधान को जंतर मंतर पर खुलेआम मीडिया के सामने जलाया गया। और ये भारतीय संविधान को ये संघ का विधान बनाना चाहते हैं, ऐसा हम होने नहीं देंगे, जनता होने नहीं देगी। संविधान को बदल ये संघ का विधान नहीं बना पाएंगे, जनता जागरूक हो गई है, इसका रिजल्ट इनको 2019 के चुनाव में मिल जाएगा।
यहाँ से अगर आपके प्रत्याशी जो हैं श्याम सिंह यादव जी अगर सांसद बनते हैं तो आप उनसे सबसे पहले क्या चाहेंगे?
मैं चाहूँगा कि आम आदमी आम आदमी अपनी समस्या लेकर के उनसे मिल सके और उनकी समस्या का निदान कर सकें।
आसानी से मिल सके।
ऐसे प्रत्याशी हमारे हैं। पहली बार ऐसा प्रत्याशी मिला है कि जो पान, बीड़ी, सिगरेट, शराब कोई नशा नहीं करता। आम आदमी गरीब, मैले कुचैले आदमी से गले मिलता है आदमी, और इनको सब मालूम है कि प्रशासनिक कार्य कैसे होते हैं, जनता के काम कैसे होते हैं। एकदम ईमानदार छवि वाला हमारा ये प्रत्याशी है ये, और कहीं भी आज तक दाग नहीं लगी है समाज में नौकरी के दौरान। ये बहुत ही योग्य नहीं सुयोग्य प्रत्याशी हैं, ये जनता की पसंद है।
रमाकांत जी धन्यवाद। तो आप देख रहे हैं ये जौनपुर है, रमाकांत यादव जी हैं और यहाँ पर समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी के गठबंधन प्रत्याशी हैं श्याम सिंह यादव। और सबसे अहम बात है, यह एक तरीके से आदर्श लोकसभा क्षेत्र घोषित किया जाना चाहिए। सबसे ज़्यादा आईएएस अफसर, पीसीएस अफसर, आईपीएस अफसर यहीं से हैं और काफ़ी यहाँ पर लिटरेसी है, साक्षरता यहाँ पर काफ़ी है, लोग पढ़े लिखे हैं और एक अच्छा स्वरूप यहाँ पर देखने को मिलता है। इस इलाके से सांसद थे केपी सिंह और केपी सिंह ने अपने ही आदर्श सांसद ग्राम योजना के तहत जो गांव था वहां पर न तो शौचालय का सही से निर्माण करवाया और न तो वहां पर जो लोग थे नालियां, खड़ंजे और इन सब का निर्माण होना चाहिए था। जो एक तरीके से कहा जाता है कि आदर्श गांव जब बनेगा, जब उसे सांसद गोद लेगा तो उसको संवारेगा और उसको एक बेहतरीन मॉडल के तौर पर विकसित करेगा, वह सब कुछ यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा है। और श्याम जी का जो मुद्दा है वह स्थानीय से लेकर के ग्लोबल लेवल पर जो हमारे देश की एक बड़ी समस्या है कि प्रशासनिक अमले से लेकर के आम जनता के अधिकारों को हाईजैक किया जा रहा है। एक और सबसे बड़ा सवाल आपने भी उठाया है, रमाकांत यादव जी ने भी और श्याम सिंह यादव जी ने उठाया है कि चुनाव आयोग को गलत तरीके से केंद्र सरकार उपयोग कर रही है और मोदी जी ने पूरे गुजरात कैडर के अफसरों को आयोग में भर करके अपने मनमानी तरीके से फैसले करवा रहे हैं। यह अपने आप में देश के साथ दुर्भाग्य है। जौनपुर से Fark India के लिए अखिलेश कृष्ण मोहन। खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब करिए, घंटी दबाइए और सबसे पहले खबरें पाइए। लाइक और शेयर करना न भूलें।